इस तरीके का एक स्मॉल पाउच बनाने के लिए हमने एक फैब्रिक लिया है। इसे हमने पहले क्विल्ट कर रखा है। सात इंच की चौड़ाई है इसकी और इलेवन इंच इसकी लंबाई है। अब हम इसे बनाने के लिए सबसे पहले फैब्रिक के बीच में फॉर्म डाल के और बाहर की तरफ़ लाइनिंग डाल के इसको क्विल्ट कर लेंगे। अब हमने एक जिप ली है। जिप की लंबाई हमने आठ इंच रखी है। इसे बीच में से फाड़ के इस तरीके से अलग दो पार्ट्स करके इसे स्टिच करना है। उल्टी जिप रखकर इसे एक टाका लगा लेना है। इसी तरीके से इस तरफ़ भी उल्टी जिप रख के इसे सीधी सिलाई कर लेंगे। ये हमारी सिलाई हो चुकी है। अब हमें इस पर टॉप स्टिच लगानी है। दोनों ही जिपों को इस तरीके से पलट के टॉप स्टिच लगाएँगे। ये हमारी टॉप स्टिच लग गई है। अब हमें दो हैंडल लेने हैं। हैंडल की लंबाई दस इंच है और चौड़ाई इसकी पाँच पॉइंट पाँच इंच है। आधा इंच इसकी चौड़ाई है और दस इंच की लंबाई है। अब हमें इसको इस तरीके से फैब्रिक को रख के इधर मिड में से सेंटर पॉइंट पे देख, एक निशान लगाना है। अब सेंटर पॉइंट पे हमें निशान लगाने के बाद में इस तरीके से उसको अच्छे से मेज़र करना है कि एकदम सेंटर में है ना। बिल्कुल सेंटर में लेके डेढ़ इंच नीचे की तरफ़ डाउन करना है। अब जहाँ पे डेढ़ इंच का निशान लगा है, वहाँ से हमें इसे इस तरीके से एक इंच के डिस्टेंस पे निशान लगाना है। ये हमारे एक इंच के डिस्टेंस पे निशान लगने के बाद हमें हैंडल को इस तरीके से स्टिच करके यहाँ पे इसको अटैच करना है। दोनों हैंडल को इसी तरीके से अटैच करना है। अभी हमारे हैंडल अटैच हो गए। अब हमें यहाँ पे इस तरीके से जो हमारी जिप थी इसमें रनर को लगाना है। दोनों तरफ़ से इसको रनर से अटैच करके ये हमारा रनर अटैच हो गया। अब हमें इसे पलट लेना है। उल्टी तरफ़ बाहर की तरफ़ आ जाएगी और सीधी साइड अंदर चली गई। और हमारा एक्स्ट्रा जिप था उसको हमें कट कर लेना है। अब इस तरीके से सेंटर पॉइंट पे हमें एक नॉच लगाना है। सेंटर पॉइंट पे नॉच लगाने के बाद हमें इस तरीके से इसको खोल के सेंटर पॉइंट पे जिप को रखते हुए फैब्रिक को उठा के इस तरीके से रखना है कि वो जिप के ऊपर की तरफ़ हो और थोड़ा सा बाहर की तरफ़ निकला रहे। इसी तरीके से हमें सामने वाले पार्ट को भी बनाना है।
अब यहाँ पे एक स्टिच लगा लेनी है, इतना डिस्टेंस रखते हुए। यहाँ पे एक स्टिच लग जाएगी। इसी तरीके से हमें सामने वाला जो पार्ट है उधर भी इसी तरीके से अटैच करना है और स्टिच लगानी है। ये हमारी स्टिच लग गई। अब हमें इस तरीके का एक फैब्रिक लेना है, इसे इसके ऊपर रखना है और इधर से एक स्टिच लगा लेनी है। दोनों तरफ हमारी स्टिच लग गई। अब हमें इसे खोलेंगे और फोल्ड करके फिनिशिंग से एक स्टिच लगा लेंगे दोनों तरफ। और ये हमारा पाउच रेडी हो गया। अब हमें इसको खोल के सीधा करना है। और इसे अच्छे से शेप में लेते हुए इसे रेडी कर लेना है। ये हमारा स्मॉल पाउच रेडी हो गया, जो कुछ इस तरीके से दिखेगा।